गर्मियों के दिन थे और गर्मियों की छुटियां भी चल रही थी राहुल जोती एक शाम दोनों अपने घर के बाहर केल रहे थे तभी उनकी मम्मी और राहुल जोती जरा इधर आओ जल्दी से तभी राहुल और जोती अपने घर को चले आए जैसे ही राहुल जोती घर के अ रहे हैं फिर ये सुनकर तो राहुल जोती की खुशी आस्मान छोगई, चलो पैगिंग कर देते हैं, ना-सक ते गैणा के नाणी के घाउं के लिए निकल पड़े, राहुल जोती का नानी का घर काफी खूब्सुरत और चोटा सा गाउं था, जहन सब खेती बाड़ी करते थे और प्यार से रहते थे राहुल जोती जैसे ही नाना नानी के घर पहुँचे तो उनके स्वागत के लिए नाना नानी तयार खड़े थे राहुल जोती को नाना नानी बोले राहुल जोती आजाओ हमारे पास को आजाओ फिर राहुल और जोती नाना नानी के पास जाकर उन से लिपट गए। फिर खास नाना नानी की बनाई हुई स्वादिस्ट खाना खाकर राहुल जोती ने थोड़ी देर आराम किया और फिर दोनों अपने नाना नानी हाल का मज़ा लूटने के लिए तैयार हो गए। ये लो तुम दोनों के लिए मैंने एक हास इमली का रस बनाया है। इसे जल्दी से पीलो। इसे गर्मी में पिया जाता है। नानी की बनाई हुई इमली का रस पीकर तो राहुल जोती एक दम तरो ताजा हो गए। फिर नानी जी ने आम के पीड़ पर एक बड़ा सा जूला टांगा। राहुल जोती जूले पर बैठ गए। और जूला जूलते जूलते हवा में बाते करने लग गए। और फिर नाना जी के साथ घूमने चले गए। और फिर रात हो गई। फिर राहुल जोती नानी जी के सा अपने हाथों से खिलाती हूं फिर क्या राहुल जोती ने नानी के हाथ से पीट भर कर खाना खाया और खाना खाने के बाद सब लोग सोने की तैयारी करने लगे और फिर राहुल जोती को गर्मी महसूस होने लगी नानी जी घर के अंदर कितनी गर्मी महसूस हो रही है पंखा कर राहुल और जोती जादा कंफ्यूज हो गए हमने कुछ گलत क्या है क्या ना बेटा ना तुमने कुछ गलत नहीं के चोड़ा सा तो हमारा गाओ है हमारे पास एसी जरूर है जो तुम्हारे शहर में नानी जी ने फिर जाकर छट पर गद्दे बिछाए और सोने लगए नानी हम भी आपके पास सोएगे हाँ हाँ तुम दोनों मेरे पास सोजाओ आओ सोजाओ